Welcome to the seventh episode of Think About It. सोचो जरा का इस inspirational सीरीज में, हम आप मारे जिन्दगी के अलग-अलग dimensions के बारे में सोच रहे हैं. क्या हमारे सोचना प्रभावशाली है? क्या वो हमेशा खारात्म ग्रूप से प्रभावित करते हैं या नहीं? लावुद्दू ने कहा है, if you correct your mind, the rest of your life will fall into place. अगर हम अपने सोचने के तरीकाओं को, मन को अगर ठिक करें, हमारी शेश जिन्दगी सही रास्ते परा जाएगा. इस एपिसोड में, एक मंत्री ने राजा से प्राइवेट में पूछा, कि आज दरबार में जिन लोगों ने आपके विरोध में, आपके विचारों के खिलाब बात किये, आपने उन्हें दंड क्यों ने दिया? Don't you think it is a punishable offense? राजा मुस्कुराया और कहा, चलो छोड़ो एक बात बताओ, Do you love my royal garden? क्या तुम्हें मेरा शाही बात पसंद है? मंत्री मुस्कुराया और कहा, कमाल करते हो महाराज? It's one of the most beautiful garden in the world. क्योंकि आप दुनिया बर के पेड, पौधे, फल, फूल, खिलने वाले पौधों को लाकर इखटे किया है. It is one of the best in this world. Because it has different flowers, variety of fruits, different kind of plants, and that makes this garden beautiful. राजा ने कहा, then why do you don't like different opinions and dissent in my court? Don't you think that these different opinions, suggestions, dissent also makes my court beautiful? राजा ने मुस्कुराते वे मंत्री से कहा, फिर तुम्हें मेरा दर्बार क्यों नहीं पसंद है? क्योंकि दर्बार के विचार जो अलग-अलग है, वो भी तो मेरे दर्बार को सुन्दर बनाते हैं. वो अलग-अलग विचार और डिसेंट मेरे फैसलूं को और मजबूद बनाते हैं. सोचो जरा, do you think like a conservative minister who is insecure about different opinions? or do you think like that king who loves his royal garden full of variety? think about it. अगले अपिसोड में सुन्दर अनभाव एक्सपीश लेकर आपके सामने फिर पेश हुना. तब तक ते ले इजाज़त गुडबाई सी यू एगें